आज की जो वैकेंसी है बेल की तरफ से आ रही है, भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, जो देख सकते हैं एक नवरत्न कंपनी है जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आता है। तो इसमें बम्पर पोस्ट पर हायरिंग होने वाली है, अच्छा खासा पोस्ट रहने वाला है, ऑल इंडिया अप्लाई कर सकता है, लगभग सभी के लिए वैकेंसी है। इसमें सैलरी आपको कम से कम साठ हज़ार प्लस मिलने वाला है। तो चलिए हम इसके ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट पर चलते हैं। देख सकते हैं इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट है, ये पंचकुला साइट की तरफ से आ रही है जो हरियाणा। इसका एडवर्टाइजमेंट बिल्कुल ही लेटेस्ट है, नौ फरवरी के डेट में जारी किया गया है और एप्लीकेशन का लास्ट डेट देख सकते हैं ट्वेंटी थर्ड फरवरी रहने वाला है। देख सकते हैं सैलरी आपको अच्छा खासा दिया जाएगा। ट्रेनी इंजीनियर के लिए है और प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए, जिसमें फर्स्ट ईयर आपको तीस हज़ार, सेकेंड में पैंतीस हज़ार, थर्ड में चालीस हज़ार और फर्दर उसी प्रकार से आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर में चालीस हज़ार, पैंतालीस हज़ार और आपको पचास और पचपन हज़ार दिया जाएगा। ये हम इसमें देखते हैं इसका एजुकेशनल क्वालिफिकेशन किस किस ब्रांच के लिए वैकेंसी है, सारा चीज़ हम डिटेल से बात करेंगे। पर देख सकते हैं आप प्रशिक्षु अभियंता यानी ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए maximum age twenty eight years, electronics engineer के लिए वैकेंसी है। इसमें आपको अच्छा खासा सैलरी दिया जाएगा। इलेक्ट्रॉनिक्स वालों के लिए कब बहुत ही कम वैकेंसी निकलता है, इसमें अच्छा खासा पोस्ट रहने वाला है, ट्वेंटी भी पोस्ट है, कैटेगरी वाइज वैकेंसी मेंशन किया हुआ है। उसी प्रकार से आप देख सकते हैं प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए थर्टी टू ईयर्स रहने वाला है, इसमें भी सिक्स वैकेंसी है। देख सकते हैं सैलरी के बारे में डिटेल से यहाँ पर बताया गया है। क्वालिफिकेशन की बात करें तो आपके पास बीई या बीटेक इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रॉनिक्स कम्युनिकेशन या टेली कम्युनिकेशन में होना चाहिए। सिलेक्शन प्रोसेस की बात करें तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ फर्दर आपका रिटन टेस्ट होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू लिया जाएगा और इंटरव्यू के लिए देख सकते हैं शॉर्ट लिस्ट एक रेशियो फाइव में किया जाएगा। इसका कमेंसमेंट डेट नौ फरवरी को रहने वाला और लास्ट डेट तेईस फरवरी को रहने वाला है। एप्लीकेशन फ़ी की बात करें तो यहाँ पर मेंशन किया हुआ प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए यहाँ पर देख सकते हैं चार सौ बहत्तर रुपया और ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए एक सौ सतहत्तर रुपया। और यहाँ पर कैटेगरी वाइज देख सकते हैं S C S T P W को फुल्ली एग्जेम्प्टेड किया। यहाँ पर मेंशन किया हुआ कि पदों की संख्या घट बढ़ सकती है, अभी पर परिवर्तन किया जा सकता है। इसमें एक चीज़ देख सकते हैं, यहाँ पर एक्सपीरियंस मांगा गया है, तो यदि आपके पास ट्रेनिंग इंजीनियर के लिए एक साल का एक्सपीरियंस है तो आप इसके लिए एलिजिबल हैं और प्रोजेक्ट इंजीनियर के लिए आपके पास दो साल का एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। यदि आप इसके लिए एलिजिबल हैं तो इसका अप्लाई लिंक, एडवर्टाइजमेंट लिंक सारा चीज़ हमारे डिस्क्रिप्शन और टेलीग्राम में मिल जाएगा। टेक्निकल फील्ड का कोई सा भी वैकेंसी आता है मैं उसको मिस नहीं करता हूं। यदि आप भी चाहते हैं किसी वैकेंसी को मिस न करें तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमारे टेलीग्राम से जुड़ जाए, क्योंकि कई सारे ऐसे कंटेंट होते हैं जिसका वीडियो नहीं बना पाता हूं, उसको मैं अपने टेलीग्राम पर अपडेट कर देता हूं।